हेलो दोस्तों, अब हम आपके सामने लाए हैं cricket 22 में जो नए stadiums आए हैं। ये पहला स्टेडियम है लॉर्ड स्टेडियम। ये cricket 19 में भी था बट इसको अपग्रेड किया गया है। अपग्रेड इन the sense, इसके मीडिया सेंटर के स्टैंड के साइड में, दोनों साइड में एक दो नए स्टैंड्स लगाए गए हैं, जो कि अभी रिसेंटली इनोग्रेट हुआ था। जब हमने देखा था इंडिया ने इंग्लैंड का टूर किया था तो वहाँ पे ये दोनों नए स्टैंड्स थे। तो देख सकते हैं आप, जैसा कि आपको दिख रहा है, ये दोनों स्टैंड्स मीडिया सेंटर के साइड में लगा दिए गए हैं। ये कितने अच्छे लग रहे हैं। Next stadium is Sydney Showground stadium. ये स्टेडियम काउंटी क्रिकेट और BBL के लिए यूज़ होता है, जो कि सिडनी में है, और इस पर इंटरनेशनल मैचेस अभी नहीं हुए हैं। ये वुमेंस के लिए होता है मोस्टली, ये वुमेंस इंटरनेशनल होस्ट कर रहा है अभी। देखिए आप डिज़ाइन कैसे बनाया गया है इसका, कर्वी डिज़ाइन बनाया गया है स्टैंड्स में। Next stadium is Manuka Oval stadium. ये भी स्टेडियम वुमेंस के लिए और मोस्टली इनके काउंटी क्रिकेट के लिए यूज़ होता है। ये जैक फिंगल्टन स्कोरबोर्ड आप देख सकते हैं। ये स्टैंड्स की, इस स्टेडियम की कैपेसिटी बहुत कम है क्योंकि इसमें छोटे छोटे स्टैंड्स हैं, ज़्यादा बैठने की यहाँ पे जगह नहीं है। देख सकते हैं आप, जैसे कि नेक्स्ट स्टेडियम है ये कैरन रोल्टन ओवल। देख सकते हैं कि आप यहाँ पे प्लेयर्स प्रैक्टिस कर रहे हैं मैच स्टार्ट होने से पहले। और ये नया स्टेडियम है जो कि cricket 22 में ही ऐड हुआ है। ये आप हेडलाइट से ऊपर का शो ऊपर से देख सकते हैं, लाइक ड्रोन विजुअल। एंड इसमें कैपेसिटी बैठने की है ही नहीं, लगभग मोस्ट कम है, बहुत ही कम है। और नेक्स्ट स्टेडियम है cricket 22 का best stadium currently, which is Dockland stadium, which has एक रूफ़ है उनके स्टेडियम में जो कि बारिश आने पे क्लोज़ हो जाती है। जो रियल मैचेस में होता है, BBL में हमने देखा है कि जब बारिश आती है तो ये रूफ़ क्लोज़ हो जाती है। अब गेम में ये है सिस्टम या नहीं, इसको देखना पड़ेगा। Thank you.